My dear friend, today I am discussing the most important and confusing question of Indian polity. I have collected many questions which either you don't know the answer or you make mistake in the examination. So let us start. मैंने यहाँ पे हिंदी में बहुत सारे क्वेश्चंस, लगभग 500 के लगभग मैंने क्वेश्चंस लिखे हैं, जो या तो आप एग्ज़ाम में कंफ्यूज हो जाते हैं या फिर आप उसका आंसर ही नहीं जानते। वो सिंपल क्वेश्चन आपको कहीं बुक में मिलता नहीं है और वो एग्ज़ाम में क्वेश्चंस फ्रिक्वेंटली आते हैं, बट आप उनका आंसर जानते ही नहीं, या फिर आपने कहीं किसी बुक में उतने स्टैंडर्ड क्वेश्चन को तो पढ़ा है बट ये सिंपल क्वेश्चंस आपसे छूट जाते हैं जो एग्ज़ाम में आते हैं, और आप जानते हैं कंपटीशन में एक नंबर भी कितना मायने रखता है। तो मैंने सिर्फ उन्हीं क्वेश्चंस को इसमें कलेक्ट किया है जो क्वेश्चंस या तो आपसे मिस्टेक हो जाता है या फिर वो आप जानते ही नहीं हो वैसे क्वेश्चन, बट आपके दिमाग में जब मैं बताऊंगा तो आपको लगेगा हाँ ये क्वेश्चन तो मुझे जानना चाहिए था, ये तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। तो हम विदाउट वेस्टिंग टाइम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस को। भारतीय राजव्यवस्था, जैसा कि आप देख रहे हैं, संविधान का अंतिम अधिवेशन, पहला अंतिम बैठक जो हुआ था संविधान का, कब हुआ था? 24 जनवरी 1950 ईस्वी को। फिर उसके बाद 26 जनवरी 1950 ईस्वी को संविधान लागू भी हो गया। तो सबसे लास्ट बैठक जो हुआ था, लास्ट अधिवेशन जो संविधान सभा बना था, उसका लास्ट अधिवेशन कब हुआ था? ये क्वेश्चन कितनी बार एग्जाम में पूछा गया है और बच्चे कंफ्यूज होते हैं, वो इसका आंसर नहीं दे पाते हैं। तो लास्ट मतलब लागू होने से पहले जो बैठक हुआ था वो, तो 24 जनवरी 1950 इसका आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बाद बताते हैं संविधान सभा के अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया था। तो संविधान सभा का अध्यक्ष ये तो आप जानते होंगे, पक्का ही जानते होंगे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। बट मैं कह सकता हूँ कि आप क्या संविधान सभा के उपाध्यक्ष का नाम जानते हैं? तो वो कौन थे? एसपी मुखर्जी, जो कि संविधान सभा के उपाध्यक्ष थे। आगे बात करते हैं, पूछा जाता है कि संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो बी एन राव को संवैधानिक सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया। इसके बाद देखिए, भारत में लोकायुक्त नियुक्त करने वाला पहला राज्य कौन सा था? भारत में लोकायुक्त नियुक्त करने वाला पहला राज्य कौन सा था? महाराष्ट्र पहला राज्य था जिसने लोकायुक्त के कंसेप्ट को लॉन्च किया था या पहली बार उसको लागू किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। नीति आयोग के पहले सीईओ कौन थे? आप अब उसका नाम भूल चुके होंगे क्योंकि 2015 की कहानी है, जब 1 जनवरी 2015 को प्लानिंग कमीशन योजना आयोग को हटाकर नीति आयोग बना था, तो उस समय उसके सीईओ कौन थे? वो कौन थे? सिंधुश्री खुल्लर।
आगे देखिए, तेलंगाना के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? आप जानते हैं तेलंगाना राज्य का निर्माण कब हुआ था? तेलंगाना राज्य का निर्माण 2 जून 2014 ईस्वी को हुआ था। तो उसके पहले मुख्यमंत्री एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो कब उसका क्या हो जाएगा आंसर? चंद्रशेखर राव। आगे ये तो आप जानते हैं, पहली महिला लोकसभा अध्यक्ष कौन थी? अब सुमित्रा महाजन और मीरा कुमार में स्टूडेंट कंफ्यूज होते रहता है, बट आपको कंफर्म पता होना चाहिए कि अभी जो चल रहा है इससे पहले वाले लोकसभा में कौन कौन सी थी? सोलहवीं लोकसभा सुमित्रा महाजन थी, जबकि पह, पह, पहली महिला लोकसभा अध्यक्ष कौन थी? पहली महिला लोकसभा अध्यक्ष मीरा कुमार थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे तो आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है, आप, आप शायद ही जानते होंगे। और देखिए किस तरह से क्वेश्चन को घुमा के एग्जाम में पूछा जाता है। लोकसभा के पहले बहुमत दल के नेता कौन थे? आप क्वेश्चन स्क्रीन पे देख रहे होंगे, लोकसभा के पहले बहुमत दल के नेता कौन थे? तो पहले बहुमत दल के नेता कौन थे? अगर आपको यही पूछा जाता कि लोकसभा के पहले प्रधानमंत्री कौन थे, आप फटाक से आंसर देते जवाहरलाल नेहरू। बट क्वेश्चन को देखिए किस तरह से ट्विस्ट किया गया है। लोकसभा के पहले बहुमत दल के नेता कौन थे? आप जानते हैं प्रधानमंत्री जो होता है वो लोकसभा के बहुमत दल का नेता होता है, तो वो कौन हो गए? डॉक्टर जवाहरलाल नेहरू। आगे देखिए, लोकसभा के पहले नेता प्रतिपक्ष कौन थे? मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, क्या आप ये आंसर जानते थे? लोकसभा में नेता विपक्ष पहली बार कौन बने? मतलब फर्स्ट जो लोकसभा था उस लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष कौन थे? तो वो कौन थे बच्चों? ए के गोपालन। आगे बढ़ते हैं, राज्यसभा के पहले नेता कौन थे? आप यहाँ पे कंफ्यूज मत कीजिएगा, मैंने सही क्वेश्चन लिखा है। राज्यसभा के पहले नेता कौन थे? राज्यसभा में एक ही बार सबका बहाली नहीं होता है, एक ही बार सबका नियुक्ति नहीं होता है, तो पहली बार राज्यसभा में किस नेता को स्थान दिया गया? तो मैं आपको बता दूं, मई 1952 में श्री एन गोपाला स्वामी अय्यर को सबसे पहले राज्यसभा के नेता के रूप में चूज किया गया। मतलब राज्यसभा में कदम रखने वाले पहले आदमी थे श्री एन गोपाला स्वामी। और आप जानते हैं राज्यसभा के जो लीडर होते हैं वो मतलब सत्ता दल के जो जो लीडर कहे जाते हैं, राज्यसभा के जो लीडर कहे जाते हैं वो कहाँ बैठते हैं? डायरेक्ट अध्यक्ष जो होता है, जो राज्यसभा का अध्यक्ष, आप जानते हैं उनका नाम राष्ट्रपति होते हैं। प्रेजेंट राष्ट्रपति जो, उपराष्ट्रपति जो होंगे वो होंगे, सॉरी उपराष्ट्रपति जो होंगे वो होंगे, उनके सामने जो बैठते हैं उन्हीं को क्या कहा जाता है? राज्यसभा के नेता, लीडर ऑफ द राज्यसभा कहा जाता है। और पहले राज्यसभा के नेता कौन थे? श्री एन गोपाला स्वामी अय्यर।
आगे बढ़िए, तो राज्य राज्यसभा के पहले नेता प्रतिपक्ष कौन थे? जानते थे आप क्या बच्चों? मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, ये राज्यसभा के पहले नेता प्रतिपक्ष कौन थे? श्री श्याम नंदन मिश्रा। कौन थे? श्री श्याम नंदन मिश्रा, जो कि राज्यसभा के पहले नेता प्रतिपक्ष थे। और मैं आप क्वेश्चन बैंक उठा के देखिए, आपको ये सारे क्वेश्चन एग्जाम के पूछे हुए क्वेश्चन हैं। अब अब आगे का बात करते हैं। गांधी टोपी पहनकर सदन में अध्यक्षता करने वाले पहले अध्यक्ष कौन थे? आप देखते होंगे जो भी अध्यक्ष लोकसभा या राज्यसभा का बैठते हैं तो उनका एक अपना वीक ड्रेस होता है और वो होता है जिसके तहत वो आ, होते हैं। लेकिन एक पहले अध्यक्ष, और यही पहले अध्यक्ष भी थे, सदन का अध्यक्षता करने वाले पहले लोकसभा के पहले अध्यक्ष भी थे जीवी मावलंकर। और इनके लिए एक वर्ड आता है कि गांधी टोपी पहनकर सदन में अध्यक्षता करने वाले भी पहले अध्यक्ष थे जीवी मावलंकर। आगे बढ़ते हैं, तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन, जो कि आप किससे जानते हैं, किससे संबंधित है? तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन जो है वो किस चीज़ से संबंधित है? पंचायती राज से संबंधित है। तो इसमें इसके दौरान प्रधानमंत्री कौन थे? सब जानता है, बलवंत राय मेहता कमेटी, जिसके तहत पंचायती राज को लाया गया, पंचायती राज व्यवस्था को लाया गया। क्या आप ये जानते हैं कि उस समय प्रधानमंत्री कौन थे? तो उस समय प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव थे। आपको मैं इसीलिए कलेक्ट किया हूँ, आप देखिए क्वेश्चंस वो हैं जो एग्जाम में कहीं ना कहीं पूछे गए हैं या आगे के एग्जाम में आ सकते हैं, मैं उन्हीं को लिखा हूँ। अब भारत के पहले सॉलिसिटर जनरल कौन थे? सॉलिसिटर जनरल कौन थे? वी नरहरि राव। भारत के पहले महान्यायवादी कौन थे? तो एम सी सीतलवाड़। और जानते हैं महान्यायवादी जो होता है वो केंद्र में हेड होता है, लॉ अधिकारी सबसे बड़ा लॉ अफसर कौन सा होता है? महान्यायवादी होता है। उसके बाद कौन होता है? सॉलिसिटर जनरल होता है। फिर उसके बाद कौन होता है? असिस्टेंट सॉलिसिटर जनरल होता है। तो यहाँ पे मैंने दो क्वेश्चन को कलेक्ट किया है। पहले सॉलिसिटर जनरल कौन थे? वी नरहरि राव। आगे बात करते हैं, भारत के पहले महान्यायवादी कौन थे? एम सी सीतलवाड़। भारत के पहले कार्यकारी राष्ट्रपति कौन थे? मतलब कार्यकारी राष्ट्रपति के रूप में किसका नियुक्ति किया गया था? कौन बने थे? वी वी गिरी, ये कार्यकारी राष्ट्रपति थे। भारत के सबसे बड़े कानून अधिकारी कौन होते हैं? जो मैंने ऊपर बताया आपको, महान्यायवादी को ही सबसे बड़ा कानून अधिकारी कहा जाता है। और ये सब क्वेश्चन बस घुमा के, या तो घुमा के क्वेश्चन को बनाया गया है या फिर आ, कुछ अननोन फैक्ट्स हैं जो मैं आपको इस आज बता रहा हूँ। पंचायती राज प्रणाली का पिता किसे कहा जाता है? बलवंत राय मेहता को कहा जाता है।
अब देखिए, उच्च न्यायालय के जज का स्थानांतरण कर कौन करता है? आपने खूब सुना होगा, नियुक्ति कौन करता है, कितना साल एज होता है, मैक्सिमम कितना साल तक वो रह सकता है। अब एक नया क्वेश्चन है, कौन उच्च न्यायालय के जज का स्थानांतरण कर सकता है? अगर पटना हाई कोर्ट का कोई जज है, उसको अगर लखनऊ हाई कोर्ट का जज बनाना होगा तो उसके लिए किसका परमिशन चाहिए? राष्ट्रपति। कौन इसे हस्तांतरित कर सकता है? राष्ट्रपति कर सकता है। भारतीय संसद का शुभारंभ किसने किया? मतलब इनॉग्रेशन, जैसे मोदी आज हर एक चीज़ में कहीं कहीं जाते हैं ना इनॉग्रेट करने के लिए, कोई बिल्डिंग बनता है तो वैसे ही पहली बार भारतीय संसद जब बना था Indian Parliament, तो उसका शुभारंभ किसने किया था? लॉर्ड इरविन ने किया था उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में। अब पूछा जाता है कि संविधान सभा को बनाने में कितनी बैठकें हुई थी, कितनी बार संविधान सभा के लिए बैठक, जैसे मैंने बताया था लास्ट बैठक कब हुआ था, 24 जनवरी 1950 ईस्वी को। उसी तरह टोटल कितनी बैठकें हुई थी संविधान सभा को बनाने के लिए, तो 11 बैठक हुए थे। अब ये तो आप फैक्ट जानते होंगे, बट कंफ्यूजिंग है इसलिए मैंने फिर से लिख दिया है। मूल रूप से भारतीय संविधान में कितने अनुच्छेद थे? तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे, 22 भाग थे और 8 अनुसूची थे। जबकि बात करते हैं अब कितने हैं, तो अब तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद से बढ़कर 448 अनुच्छेद हो गया है। अगर भाग की बात करें तो 22 भाग था तो अब 25 भाग हो गया है। अगर अनुसूची की बात करें तो 8 अनुसूची था, अब 12 अनुसूची हो गया है। आगे बढ़ते हैं। हमारा भारतीय राष्ट्रीय जो ध्वज है जिसे तिरंगा कहते हैं, वो किसके द्वारा तैयार किया गया था? आप जानते होंगे पिंगली वेंकैया। पूछा क्या जाता है कि भारतीय राष्ट्रीय ध्वज तैयार करने वाली पिंगली वेंकैया किस राज्य से बिलोंग करती थी? तो कहाँ से बिलोंग करती थी? आंध्र प्रदेश से। और हमारी संविधान सभा ने इसको कब अपनाया? हमारी संविधान सभा ने 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को अपनाया। और वही उन्नीस सौ सैंतालीस में जब आज़ाद हुआ तो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को वही तिरंगा फहराया गया। तो आप इस तरह से रिलेट करके भी पढ़िए। ये तो oneliner है, इसलिए किसी क्वेश्चन के बाद कोई भी टाइप का क्वेश्चन आ रहा है तो आप आगे बढ़ते हैं। लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय का प्रतिनिधित्व संविधान के किस अनुच्छेद में किया जाता है? अनुच्छेद 331 में भारत, भारत लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय जो एंग्लो इंडियन होते हैं उनके प्रतिनिधित्व का चर्चा किस अनुच्छेद में किया गया है? तीन सौ इकतीसवां अनुच्छेद में किया गया है। एकल नागरिकता का विचार किस देश के संविधान से लिया गया है? इंग्लैंड के संविधान से लिया गया। एकहरी नागरिकता मतलब जहाँ पे आपको सिंगल नागरिकता जिसको बोलते हैं, आप समझते ही होंगे एकल नागरिकता क्या होता है। वैसे मैंने इस पे वीडियो बनाए हैं, हार्ड जो टर्म्स थे उस पर भी मैंने एक वीडियो बनाए हैं, जो भी पॉलिटी के टर्म, पॉलिटिकल टर्म करके उस पर वीडियो बनाए हैं, उसमें मैंने इसको डिफाइन किया है, आप मेरा वो वीडियो देखिए। उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश तथा अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश तथा अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है?
राष्ट्रपति करता है। उच्च न्यायालय के, अब यहाँ पे आपको ऑप्शन में दिया रहेगा गवर्नर, आप गवर्नर टिक कर देंगे, नहीं ऐसा नहीं होता है। उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश तथा अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति भी करता है और उसको स्थानांतरित करने का भी अधिकार किसको होता है? राष्ट्रपति। मैं बात कर रहा हूँ उच्च न्यायालय के। किस दो राज्यों में पंचायती राज व्यवस्था पहली बार लगाया गया? ये तो आप जानते ही होंगे, आंध्र प्रदेश और राजस्थान, ये दो राज्य थे जहाँ पे पंचायती राज व्यवस्था पहली बार लगाया गया था। चलिए, ये फिर इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और अच्छा क्वेश्चन है। पहली बार अविश्वास प्रस्ताव लोकसभा में स्वतंत्रता के बाद कब पेश किया गया? पहली बार अविश्वास प्रस्ताव, अविश्वास प्रस्ताव क्या होता है मैं फिर बोलूँगा, आप वीडियो जाके देखिए, वैसे मैं अभी बता दे रहा हूँ। अविश्वास प्रस्ताव वो होता है जब जैसे अब कोई भी सरकार अगर गद्दी पे है, कोई भी पार्टी अगर रूलिंग पार्टी है, तो उसके नेता जो प्रधानमंत्री होते हैं उसके विरुद्ध हम अविश्वास प्रस्ताव लोकसभा में पारित करते हैं, बोलेंगे कि सरकार पे हमारा विश्वास नहीं है। और जब ऐसा हम पारित करेंगे एक रिजोल्यूशन, तो अगर उसको बहुमत से पारित हो गया तो उस सरकार को अपनी गद्दी छोड़नी पड़ेगी। यही होता है अविश्वास प्रस्ताव या नो कॉन्फिडेंस मोशन। तो पूछा जा रहा है कि स्वतंत्रता के बाद पहली बार लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव किसके द्वारा पेश किया गया? तो आचार्य कृपलानी ने पेश किया था, इसलिए मैंने लिखा है यहाँ पे आचार्य कृपलानी। किसके विरुद्ध? प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू के विरुद्ध। और कितना ईस्वी में पेश किया था? 1963 में प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू के विरुद्ध आचार्य कृपलानी ने पेश किया था। आगे बढ़ते हैं, भारत में वित्तीय आपात की घोषणा कितनी बार किया गया है? अब यहाँ पे बच्चे राष्ट्रीय आपात सोच के कुछ भी आंसर देने लगते हैं कि युद्ध में उन्नीस सौ बासठ के युद्ध में किया गया था, इस तरह से जो भी है उसको मतलब राष्ट्रीय आपात से कंफ्यूज कर जाते हैं। आप अच्छे से क्वेश्चन को पढ़िए इस जगह पे। भारत में वित्तीय आपात की घोषणा कितनी बार की गई है? भारत में वित्तीय आपात आज तक एक भी बार नहीं लगा है। आगे पूछा जाता है कि संविधान सभा के द्वारा संविधान बनाने का आधार किस योजना को लिया गया है? तो इसमें भी सब 1935 का भारत सरकार अधिनियम दिया रहेगा ऑप्शन में, 1919 का अधिनियम दिया रहेगा, और आप उसमें कंफ्यूज होते रहते हैं। बट आपको पता होना चाहिए कैबिनेट मिशन भारत में आया ही इसीलिए था कि भारत में एक सं-, संविधान सभा का गठन हो, एक संविधान का निर्माण हो। मेन उद्देश्य भी कैबिनेट मिशन का ये था। तो क्या होगा इसका आंसर बच्चों? संविधान के द्वारा, संविधान सभा के द्वारा संविधान बनाने का अधिकार जो कैबिनेट मिशन प्लान जो आया था 1946 आज़ादी से पहले, उसी के आधार पे चालू हुआ था। तो अब क्वेश्चन आता है कब पहला अधिवेशन हुआ, संविधान सभा का निर्माण कब हुआ, संविधान सभा बनाया गया, और पहला अधिवेशन जो संविधान सभा का हुआ था वो 9 दिसंबर 1946 को प्रारंभ हुआ। यहाँ भी मैं आपको बता दूं कि स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं 11 दिसंबर 1946 ईस्वी से। 11 दिसंबर 1946 ईस्वी को सेकंड बैठक हुआ था संविधान सभा का, जिसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को क्या नियुक्त किया गया था? अध्यक्ष, अस्थायी नहीं, अध्यक्ष, संविधान सभा का अध्यक्ष नियुक्त किया गया था 11 दिसंबर 1946 ईस्वी को। तो उससे कंफ्यूज आप मत होइए, जब क्वेश्चन पूछा जाए कि संविधान सभा का पहला अधिवेशन कब हुआ तो 9 दिसंबर 1946 ईस्वी को। संविधान बनाने के लिए संविधान सभा बनाने का प्रस्ताव किसके द्वारा दिया गया था? अब संविधान बनाना है हमको तो एक संविधान सभा का गठन किया जाए, उसके सदस्य किस तरह से, कहाँ से आएंगे, क्या होगा, इस चीज़ के बारे में किसने बताया था? एम एन राय ने बताया था। और आप ऊपर पढ़ चुके हैं किसको एडवाइजर कहा जाता था, संविधान संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार किसे कहा जाता था, वो कौन थे जरा आप देख लीजिए, बी एन राव थे वो। वो कौन थे आप यहाँ पे देख सकते हैं, बी एन राव थे। संवैधानिक सलाहकार किसे नियुक्त किया गया था, ये क्वेश्चन का आंसर बी एन राव होगा। और हम अभी बात कर रहे थे कि संविधान बनाने के लिए संविधान सभा बनाने का प्रस्ताव किसने दिया था, ये एम एन राय के द्वारा दिया गया था, एम एन राय इनके द्वारा दिया गया था। यही सब कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है जो आपको एग्जाम में आएगा, आप ठीक आंसर उपसे ऑप्शन में ये दोनों ही रहेंगे, M N Roy B N Roy, आप गलती कर देंगे। तो संविधान बनाने के लिए संविधान सभा बनाने का प्रस्ताव किसके द्वारा दिया गया था, एम एन राय के द्वारा दिया गया था। संविधान सभा को संविधान बनाने में कितने समय लगे? दो वर्ष ग्यारह महीने और अट्ठारह दिन का समय लगा था, ये तो आप जानते होंगे। संविधान, भारतीय संविधान को कितने ईस्वी में अपनाया गया, मतलब बन के तैयार हुआ और अपना किस दिन लिया गया? 26 नवंबर 1949 को। और इसीलिए आप जानते हैं 26 नवंबर को कानून दिवस के रूप में भी इंडिया में मनाया जाता है। क्यों कानून दिवस? क्योंकि इसी दिन हमारे संविधान बन के तैयार हुई हुआ था और इसी दिन उसे अपना लिया गया था, तो इसीलिए तो भारतीय संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को अपनाया गया। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये सारे के सारे क्वेश्चंस अच्छे लग रहे होंगे और आप इसमें, इस वीडियो में अच्छे से पढ़ रहे होंगे। और मैं आपसे उम्मीद करता हूँ कि अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो चैनल को आप सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे तथा ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड में शेयर करेंगे। 26 जनवरी 1950 ईस्वी को संविधान लागू हो जाता है। संविधान को अपनाया कब जाता है? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को अपनाया जाता है, आप देख लीजिए। और लागू कब हो जाता है संविधान? 26 जनवरी 1950 ईस्वी को संविधान लागू किया जाता है। दोनों एक साथ मैंने लिखा है। उपराष्ट्रपति को हटाने के लिए प्रस्ताव किस सभा में पेश किया जाना चाहिए? यहाँ भी बच्चे कंफ्यूज, लोकसभा या राज्यसभा, एक ऑप्शन आपको यहाँ पे पक्का रहेगा, किसी भी सदन में। और बच्चे इसी को लगाते हैं टिक, या तो लोकसभा या राज्यसभा। बट आपको मैं बता दूं, उपराष्ट्रपति का लोकसभा से ज़्यादा कुछ भी लेना देना नहीं रहता है, वह राज्यसभा में ही मेन होता है। इसीलिए राष्ट्रपति को हटाने के लिए जो प्रस्ताव लाया जाता है वो किस सभा में पेश किया जाता है? राज्यसभा में ही पेश किया जाता है।
चलते हैं आगे। लोक लेखा समिति अपना रिपोर्ट किसे प्रस्तुत करती है? आपने पढ़ा होगा, आकलन समिति, प्राकलन समिति, लोक लेखा समिति, ये सभी समितियां होती है किसकी? लोक सभा की। तो उसमें से लोक लेखा समिति जो है वह अपना रिपोर्ट किसे प्रस्तुत करती है? लोकसभा के अध्यक्ष को प्रस्तुत करती है। और राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्य किसे अपना इस्तीफा देते हैं? जो जैसे बीपीएससी होता है तो बिहार, बिहार के लिए बीपीएससी हो गया, पब्लिक सर्विस कमीशन, बिहार लोक सेवा आयोग। उसी तरह हर राज्य का अपना अपना लोक सेवा आयोग होता है, तो वो लोक सेवा आयोग के सदस्य अपना इस्तीफा किसे देते हैं? गवर्नर को देते हैं। थोड़ा ये वीडियो लंबा जाएगा बट आप लास्ट तक देखिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस को मैंने इसमें डाले हैं। संविधान सभा के द्वारा बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में मसौदा समिति या प्रारूप समिति का गठन कब किया गया? 29 अगस्त 1947 को किया गया। ये भी आपको शायद नहीं मालूम होगा। चलते हैं आगे। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? अब जैसा कि आपको मैंने बताया, 9 दिसंबर 1946 ईस्वी को संविधान सभा का पहला बैठक हुआ था, जिसमें सबसे बूढ़े सदस्य, सबसे एज्ड सदस्य सच्चिदानंद सिन्हा को संविधान सभा का अध्यक्ष अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया, जबकि 11 दिसंबर 1946 ईस्वी को संविधान सभा की दूसरी बैठक हुई और उसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को क्या बनाया गया? अध्यक्ष, अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया। आगे बढ़ते हैं। विधानसभा को भंग करने की बात संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है? विधानसभा को भंग करने की बात संविधान के 169, एक सौ उनहत्तर वह जो अनुच्छेद है उसमें कहा गया है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की वेतन में कब कटौती की जाती है? तो उच्च न्यायालय रहे, उच्चतम न्यायालय रहे, राष्ट्रपति रहे, इन सब के वेतन में कटौती की जाती है जब वित्तीय आपातकाल की घोषणा होती है। तो राष्ट्रपति, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, इन सब के वेतन में कटौती की जाती है। वो किसके दौरान किया जाता है? वित्तीय आपातकाल के दौरान किया जाता है। जब उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के पद पर होता है तो उसे वेतन तथा भत्ते किस पद के लिए दिए जाते हैं? अब यहाँ पे ये क्वेश्चन में भी बच्चे कंफ्यूज करते हैं, वो उसका आंसर जरूर देते हैं राज्यसभा के सभापति के रूप में। नहीं, जब उपराष्ट्रपति, वैसे तो वो राज्यसभा का उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सभापति होता है और उसे वेतन और भत्ते, उपराष्ट्रपति को उपराष्ट्रपति के लिए कभी भी वेतन और भत्ते नहीं दिए जाते हैं। उसको जब वो राज्यसभा में सभापति होता है तो राज्यसभा के सभापति के रूप में उसको दिया जाता है, और जब उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के पद पर होता है जब किसी कारणवश राष्ट्रपति की मृत्यु हो जाती है या फिर पद खाली है तो उस समय उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है और उस समय उसे वेतन तथा भत्ते राष्ट्रपति के पद के लिए ही दिए जाते हैं। यहाँ पे भी कंफ्यूज नहीं होना है। संघ लोक सेवा आयोग की रिपोर्ट की चर्चा कहाँ की जाती है? तो हम बात करते हैं संघ लोक सेवा आयोग के रिपोर्ट की चर्चा कहाँ पे की। तो स्टार्ट करते हैं। संघ लोक सेवा आयोग के रिपोर्ट की चर्चा कहाँ की जाती है? ये संसद में किया जाता है। संघ लोक सेवा आयोग के रिपोर्ट की चर्चा संसद में की जाती है। संघ लोक सेवा आयोग जिसको आप यूपीएससी बोलते हैं, वो कोई भी संशोधन या कोई भी बात अगर लाता है तो उसकी चर्चा कहाँ पे की जाती है? संसद में की जाती है। मतलब यूपीएससी के एग्जाम में कोई पैटर्न चेंज करना है या उसके सदस्यों का चुनाव में कोई पैटर्न चेंज करना है, इस सब से संबंधित जो भी रिपोर्ट दिया जाता है उसका चर्चा संसद में किया जाता है। विश्व का सबसे संक्षिप्त संविधान किस देश का है? और लिखित संविधान भी, दोनों बात। संक्षिप्त सबसे छोटा संविधान विश्व का किस देश का है? संयुक्त राज्य अमेरिका का है। संविधान सभा की पहली बैठक कहाँ हुई? नई दिल्ली में। आप जानते हैं 9 दिसंबर 1946 तो आप जानते हैं, लेकिन अगर पूछा जाए आपको जगह तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि कहाँ पे हुआ था संविधान सभा की पहली बैठक। ये मैं संसद की बैठक की बात नहीं कर रहा हूँ, संविधान बनाने में जो संविधान सभा बना था उसकी पहली बैठक कहाँ हुई, तो वो नई दिल्ली में हुई थी। अनुसूचित जातियों की संख्या किस राज्य में सर्वाधिक है? फिर से यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं बच्चे। अनुसूचित जनजातियों की संख्या जब पूछा जाता है तो मध्य प्रदेश हो जाता है, और जब अनुसूचित जाति की संख्या पूछा जाता है तो वो कहाँ पे हो जाता है? उत्तर प्रदेश। अनुसूचित जनजाति मतलब ट्राइबल्स, आदिवासी लोग, तो वो तो मध्य प्रदेश में ज़्यादा हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पे पेड़ पौधे भी, वन भी ज़्यादा हैं, इसीलिए मध्य प्रदेश में हो जाएगा। जब अनुसूचित जनजातियों की बात किया जाए तो वो आदिवासी हुए और उनकी संख्या मध्य प्रदेश में ज़्यादा है। और जब बात किया जाए अनुसूचित जातियों की संख्या तो वो कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश में है। भारतीय संविधान में किस पद का उल्लेख नहीं किया गया है? तो उप प्रधानमंत्री के पद का उल्लेख नहीं किया गया था और ये पद अब हटा भी दिया गया है। और वैसे मैं आपको बता दूं, एक बार रेलवे के ही एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था कि भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे। अब बच्चे कंफ्यूज, कहीं पढ़े ही नहीं। तो उप प्रधानमंत्री वही होते हैं जो गृह मंत्री थे, उस समय के गृह मंत्री थे, वही उप प्रधानमंत्री थे, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो आप ये भी क्वेश्चन दिमाग में रखिए कि संविधान में किस पद का उल्लेख नहीं किया गया है? उप प्रधानमंत्री के पद का उल्लेख नहीं किया गया है। और अगर पूछा जाए कि भा, अब भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे, तो वो कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल, जो कि उस समय के गृह मंत्री थे। कौन सा मौलिक अधिकार गैर भारतीयों को भी प्राप्त है, मतलब फॉरेनर्स, ये क्वेश्चन सीधा पूछा जाता है, विदेशियों को कौन सा मौलिक अधिकार प्राप्त है? तो बोलने की स्वतंत्रता, फ्रीडम ऑफ स्पीच, इंग्लिश में बोलते हैं फ्रीडम ऑफ स्पीच। तो ये किसको प्राप्त है? अब गैर भारतीयों को भी, चाहे वो फॉरेनर्स रहे, एंग्लो इंडियंस रहे, उन सबको भी क्या है, मौलिक अधिकार के रूप में ये दिया जाता है। कौन सा? एक ही मौलिक अधिकार है जो बोलने की स्वतंत्रता जो है, जो गैर भारतीयों को प्राप्त होता है, या आप, आप बोल सकते हैं फ्रीडम ऑफ स्पीच। आगे बढ़ते हैं, लोकसभा के द्वारा पास किए गए धन विधेयक को राज्यसभा कितने दिनों तक रख सकता है? ये भी क्वेश्चन है। अब देखिए, आपको पता है कि धन विधेयक का पूरा अधिकार लोकसभा को ही होता है और लोकसभा ही धन लोकसभा में ही धन विधेयक पेश भी किया जा सकता है और कोई भी विधेयक धन विधेयक है या नहीं है, इसका चुनाव कौन करता है? लोकसभा का अध्यक्ष करता है। ये सब क्वेश्चन आपने खूब पढ़ा होगा, बट मैं आपको क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि लोकसभा जब पास कर दे धन विधेयक को, वहीं पे पेश किया जाएगा लोकसभा में सबसे पहली बार। अगर लोकसभा पास कर दे तो राज्यसभा कितने दिनों तक रख सकता है? ज़्यादा से ज़्यादा चौदह दिन तक उसको उस पर साइन करना है, नहीं भी किया तो भी उसको रिटर्न लौटाना है। कितने दिन पे? चौदह दिन पे, क्योंकि लोकसभा का ही अधिकार धन विधेयक पे होता है, राज्यसभा से भी ज़्यादा अधिकार धन विधेयक पे लोकसभा का होता है, इसीलिए चौदह दिन के अंदर उसे क्या करना पड़ता है? लौटाना पड़ता है। आगे बढ़ते हैं, 2026 तक लोकसभा तथा राज्यसभा की सीट किस संविधान संशोधन के द्वारा सुरक्षित किया गया है? जो अभी लोकसभा का करंट जो सीट है, मैक्सिमम सीट कितना है? पाँच सौ बावन हो सकता है लोकसभा का, और अभी कितना है? 543 सीट है, जो कि आप जानते हैं। तो ये सब सीट का जो बंटवारा राज्य आ, किया गया है, तो वो 2026 तक बस इतना ही सीट रहेगा, उसमें बढ़ोतरी घटोतरी नहीं की जाएगी। किसी भी राज्य को लोकसभा का सीट ना ही बढ़ाया जा सकता है ना ही घटाया जा सकता है 2026 तक। तो ये किस संविधान संशोधन के द्वारा किया गया था? चौरासीवां संविधान संशोधन के द्वारा किया गया था। आगे बढ़ते हैं, गवर्नर के द्वारा जारी अध्यादेश को विधानसभा के द्वारा कितने दिनों में पास करना अनिवार्य होता है? अगर मान लीजिए गवर्नर, जैसे कि आप जानते हैं राष्ट्रपति और पूरे देश में अध्यादेश जारी कर सकता है, आप ये भी जानते हैं किस अनुच्छेद के तहत, 123 अनुच्छेद के तहत 1 2 3। और जब गवर्नर अनुच्छेद जारी करेगा तो वो कितना अनुच्छेद के तरफ, वो अनुच्छेद कितना, 213, 213। जब गवर्नर अध्यादेश जारी करता है तो उसे हम लोग 213 के तहत पढ़ते हैं, अनुच्छेद के तहत। और जब राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करता है तो 123 मतलब 123 अनुच्छेद के तरफ तहत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, गवर्नर के द्वारा जारी अध्यादेश को विधानसभा के द्वारा कितने दिनों में पास करना अनिवार्य है? तो विधानसभा के द्वारा छः हफ्ते के अंदर आ, पास करना अनिवार्य है। विधानसभा को अगर गवर्नर अध्यादेश जारी कर दिया तो वो कानून बस छः हफ्ते तक ही रहेगा। छः हफ्ते के अंदर अगर विधानसभा पास नहीं किया तो वो कानून हट जाएगा। अगर विधानसभा ने पास कर दिया तो वो जो भी अध्यादेश के रूप में गवर्नर जो भी कानून चालू चालू करेगा वो राज्य में लगा रहेगा। आगे बात करते हैं, मद्रास का नाम तमिलनाडु कब रखा गया? तो मद्रास का नाम तमिलनाडु 1969 में, उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में बदल के रखा गया। गोवा को राज्य का दर्जा कब दिया गया? और मैं आपको एक चीज़ बताऊं, 1969 एक ऐसा ईयर्स है ना जिसमें बहुत सारी घटनाएं हुई है, बहुत सारी घटनाएं हुई है। तो अगर एग्जाम में ये ऑप्शन रहता है तो आपको कंफ्यूज होना पड़ता है। आप थोड़ा सोचिए कि क्या ये सही है इसका आंसर। गोवा को राज्य का दर्जा कब दिया गया? गोवा को राज्य का दर्जा फरवरी 1987 को दिया गया। लोक लेखा समिति में कितने सदस्य होते हैं? इसे अंग्रेजी में बोलते हैं पब्लिक अकाउंट कमेटी। इसमें कितने टोटल सदस्य होते हैं? 22 सदस्य होते हैं, जिसमें से लोकसभा से 15 चुन के आते हैं और राज्यसभा से 7 सदस्य चुन के आते हैं। 15 और 7 कितना हो गया? 15 और 7 22। तो टोटल लोकसभा लोक लेखा समिति में सदस्यों की संख्या 22 होती है, जिसमें से लोकसभा से 15 तथा राज्यसभा से 7 चुन के आते हैं। अब पूछा जाता है अखंडता, धर्मनिरपेक्षता, समाजवाद और एकता, इन शब्दों को संविधान में किस संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया? तो बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 के तहत जोड़ा गया। आगे बढ़ते हैं, संसद के संयुक्त अधिवेशन का अध्यक्ष कौन होता है? तो ये भी आप जानते हैं, संसद का संयुक्त अधिवेशन मतलब राज्यसभा लोकसभा दोनों को एक साथ बुलाया जाता है। कौन बुलाता है? राष्ट्रपति बुला सकता है। अध्यक्षता कौन कर सकता है? तो यही क्वेश्चन था आपका। तो लोकसभा का अध्यक्ष अध्यक्षता करता है। संविधान के किस अनुच्छेद के तहत बुलाया जाता है? तो संविधान के अनुच्छेद 108 में संसद के संयुक्त अधिवेशन का चर्चा किया गया है। तो राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति के चुनाव में हुए विवाद का निपटारा कौन करता है? राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति के चुनाव में हुए विवाद, अगर राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा, या फिर उपराष्ट्रपति का जो चुनाव होता है उसमें अगर कोई विवाद आ गया तो उसका निपटारा कौन करेगा? उच्चतम न्यायालय करेगा। पंचायत समिति के सदस्यों का चुनाव कौन हो करता है? आप जानते हैं पंचायती राज व्यवस्था जो टीयर थ्री सिस्टम था उसमें प्रत्यक्ष रूप से जनता के द्वारा पंचायत समिति के सदस्यों का चुनाव किया जाता है। सूचना का अधिकार किस तरह का अधिकार है? वैधानिक अधिकार, संवैधानिक अधिकार, मौलिक अधिकार, इस तरह से पूछा जाता है, ऑप्शन आपको मिलेगा। तो सूचना का अधिकार किस तरह का अधिकार है? मौलिक अधिकार है।
ये हाल ही में सूचना का अधिकार, राइट टू इंफॉर्मेशन को मौलिक अधिकार में जोड़ा गया है। संघ सूची में कितने विषय हैं? संघ सूची में 97 विषय हैं। और संघ की राजभाषा के रूप में हिंदी का चुनाव किस अनुच्छेद के तहत किया जाता है? अनुच्छेद 345 के तहत संघ की राज्य राज मतलब संघ की राजभाषा का चुनाव जो है वो किस अनुच्छेद के तहत दिया गया है? 345 के तहत दिया गया है। संघ लोक सेवा आयोग की सदस्य की ऊपरी सीमा क्या होती है? मतलब मैक्सिमम आयु संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी के सदस्यों का, संघ लोक सेवा आयोग या यूपीएससी के सदस्यों का मैक्सिमम एज लिमिट क्या हो सकता है? तो वो 65 होता है। संसद के सदस्य होने के लिए न्यूनतम आयु उम्र सीमा क्या है? संसद, तो संसद के सदस्य होने के लिए मतलब लोकसभा के सदस्य होने के लिए, यहाँ पे थोड़ा कंफ्यूजन मैंने ही डाल दिया, यहाँ पे लिखना चाहिए था मुझे लोकसभा के सदस्य होने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए, तो 25 साल। और आगे मैंने क्लियर किया है राज्यसभा के सदस्य होने के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी है, 30 साल। तो ग्राम पंचायत का वर्णन किस अनुच्छेद में आता है? तो ग्राम पंचायत का वर्णन अनुच्छेद 40 में आता है। आगे बढ़ते हैं, उच्च न्यायालय में जजों की संख्या का निर्णय कौन लेता है? उच्च न्यायालय में, किसी भी उच्च न्यायालय में कितने जज रहेंगे इसका निर्णय कौन लेता है? राष्ट्रपति लेता है। तो स्टेट गवर्नमेंट या लोकल गवर्नमेंट, गवर्नमेंट लिखाया है, स्टेट गवर्नमेंट या लोकल गवर्नमेंट मतलब राज्य, राज्य सरकार तथा जो स्थानीय सरकार, जो अपना लोकल सेल्फ गवर्नमेंट होता है, ये पंचायत, पंचायत पे जो होते हैं उनके बीच में वित्त का बंटवारा कौन करता है? राज्य वित्त आयोग। और केंद्र पूछा जाता है, केंद्र और अपने ये क्वेश्चन खूब पढ़ा होगा, केंद्र और राज्य के बीच में वित्त का बंटवारा, रुपयों का बंटवारा, रिवेन्यू का बंटवारा कौन करता है? तो आप जानते हैं वित्त आयोग। फटाक से आप वित्त आयोग आंसर देते हैं। अगर लेकिन यही क्वेश्चन अगर पूछा जाए कि स्टेट, स्टेट गवर्नमेंट मतलब राज्य सरकार और लोकल गवर्नमेंट स्थानीय सरकार के बीच में वित्त का बंटवारा कौन करता है, तो आप एक मिनट के लिए सोच में पड़ जाते हैं, बट इसका आंसर क्या होगा? राज्य वित्त आयोग। आगे बढ़ते हैं, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को कौन शपथ दिलाता है? उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को राष्ट्रपति शपथ दिलाता है। अब यहाँ पे क्वेश्चन आएगा उच्च न्यायालय, गवर्नर ऑप्शन में पक्का रहेगा, अब तुरंत टिक कर दीजिएगा कि गवर्नर ही शपथ दिलाता है, बट ऐसा नहीं होता है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को कौन शपथ दिलाता है? राष्ट्रपति शपथ दिलाता है। 1946 में बने अंतरिम सरकार में गृह मंत्री कौन थे? इंटरिम गवर्नमेंट जो आप पढ़े होंगे 1946 में, जो कि जिस समय अंग्रेज थे उन्होंने ही आदेश दिया था कि आप सरकार बनाओ, उनका दो ही कैबिनेट मिशन प्लान जो आया था 1946, उसमें दो एम था, एक संविधान सभा का निर्माण करना और एक सरकार का निर्माण करना, जिसमें इंटरिम गवर्नमेंट में वही पूछा जाता है, अंतरिम सरकार में गृह मंत्री कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? ये अस्थायी अध्यक्ष नहीं, अस्थायी का बात हो रहा है, तो संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष जो थे वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे और अस्थायी अध्यक्ष जो आपने पहले पढ़ा सच्चिदानंद सिन्हा थे। पंचायती राज व्यवस्था को क्यों अपनाया गया? तो पंचायती राज व्यवस्था आप जानते हैं ये गांधी जी का जिद था कि सत्ता का विकेंद्रीकरण होना चाहिए, मतलब सत्ता को दो पार्ट में बांटना चाहिए। वो क्या कि एक राज्य सरकार के लेवल से जैसे चला आ रहा है वैसे ही जनता का भी एक शासन होना चाहिए। इसी के तहत गांव में मुखिया, ब्लॉक में प्रमुख, इस तरह से जो सिस्टम आप देखते हैं, फिर जिला में जिला पार्षद, इस तरह से आप तीन जग तो जानते ही होंगे। गांव में मुखिया होता है, ब्लॉक में प्रमुख जिसका प्रमुख बोला जाता है ब्लॉक में होता है, और उसके ऊपर जिला में जिला पार्षद। ये तीनों जो है पंचायती राज व्यवस्था के पिलर हैं। तो यही पंचायती राज व्यवस्था किस आधार पे बनाया गया था? तो सत्ता के विकेंद्रीकरण के आधार पे बनाया गया था। धन विधेयक पेश किया जाता है, धन विधेयक कैसे पेश किया जाता है, कहाँ पे पेश किया जाता है? लोकसभा में ही पेश किया जाता है। छुआछूत का अंत, रिमूवल ऑफ अनटचेबिलिटी किस अनुच्छेद के तहत आता है? अनुच्छेद 17 के तहत आता है। राज्य विधान परिषद के कितने सदस्यों का चुनाव विधानसभा द्वारा किया जाता है? आप जानते हैं राज्य में दो सदन होता है, एक विधान परिषद होता है, एक विधानसभा होता है। तो विधानसभा के ही द्वारा विधान परिषद के कितने सदस्यों का चुनाव किया जाता है? 1/3, जितना सीट है विधान परिषद में उसका 1/3 कहाँ से चुन के आते हैं? राज्य विधानसभा से चुन के आते हैं। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन लेता है? तो लोकसभा का अध्यक्ष लेता है। संसद के किस समिति में राज्यसभा का कोई सदस्य नहीं होता? आकलन समिति। आगे बढ़ते हैं। संविधान का कौन सा अनु-, अनुसूची स्थानीय स्वशासन से संबंधित है? मतलब वही लोकल सेल्फ गवर्नमेंट, पंचायती राज व्यवस्था सिस्टम या लोकल सेल्फ गवर्नमेंट से संबंधित है। संविधान का कौन सा अनुसूची? तो सातवीं अनुसूची में स्थानीय स्वशासन का वर्णन किया गया है। सरकार के खर्चों का ब्यौरा संसद की कौन सी समिति जारी करती है? अब सरकार जो बताता है कि मैं बजट में इतना खर्च करने वाला हूँ, इस चीज़ पे इतना खर्च करने वाला हूँ, इस चीज़ पे, तो वो उसका ब्यौरा कौन सी समिति संसद में रखती है? तो संसद की एक समिति होती है लोक लेखा समिति, वही इसका ब्यौरा रखती है। पंचायती राज सिस्टम अपनाने वाला पहला दक्षिण भारतीय राज्य है। तो पंचायती राज दो था, अपने ऊपर में भी पढ़ा था। पंचायती राज प्रणाली जो था उसको दो राज्य ने अपनाया था, एक आंध्र प्रदेश ने, एक राजस्थान ने। तो राजस्थान तो उत्तर भारत में आ जाता है, तो फिर पंचायती राज सिस्टम अपनाने वाला पहला दक्षिण भारतीय राज्य कौन था? तो ये आंध्र प्रदेश हो जाएगा। किस संविधान संशोधन के द्वारा मतदान की आयु 21 वर्ष से 18 वर्ष कर दी गई? तो 21 वर्ष से 18 वर्ष इकसठवां संविधान संशोधन के द्वारा किया गया। और इकसठवां संविधान संशोधन कब हुआ था? 1988 में हुआ था। किस देश में सबसे पहले लिखित संविधान की अवधारणा आई? मतलब लिख के संविधान जो बनाया गया, लिखित संविधान और संक्षिप्त संविधान, ये दोनों ही क्वेश्चन आप याद रखिएगा। इस दोनों ही क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? संयुक्त राज्य अमेरिका। चाहे वो पूछे कि लिखित संविधान सबसे पहले किस देश में बना, संयुक्त राज्य अमेरिका में। और फिर अगर पूछे कि सबसे छोटा संविधान किस देश का है, तो वो भी संयुक्त राज्य अमेरिका का है। संसद के दो बैठकों में ज़्यादा से ज़्यादा कितना समय अंतराल हो सकता है? तो छः महीने का समय अंतराल हो सकता है। जैसा कि मैंने आपको बताया, नीति आयोग के पहले सीईओ कौन थे? ऊपर बताया था सिंधुश्री खुल्लर। और नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष कौन थे? अरविंद पनगड़िया, जो पहले उपाध्यक्ष थे। और नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? जो तत्कालीन प्रधानमंत्री होता है। तो अभी कौन है? मोदी जी हैं नीति आयोग के अध्यक्ष। तो नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष कौन थे? अरविंद पनगड़िया। किस संघ शासित प्रदेश में लोकसभा की अधिकतम सीटें हैं? तो सबसे ज़्यादा लोकसभा की अधिकतम सीटें कहाँ पे हैं? दिल्ली में हैं, सात सीटें। संघीय बजट हमेशा किस सदन में प्रस्तुत किया जाता है? तो जो बजट पेश किया जाता है वो लोकसभा में ही पेश किया जाता है, राज्यसभा में नहीं होता है बजट पेश, बाद में होता है। लेकिन संघीय बजट हमेशा किस सदन में प्रस्तुत किया जाता है? प्रस्तुत किसमें पहले जाता है? तो लोकसभा में जाता है। किस पार्टी को नेशनल पार्टी का दर्जा दिया जाता है? कोई भी पार्टी जैसे है उसको नेशनल पार्टी बोला जाता है। आप जानते हैं नेशनल पार्टी अभी दो तो मुख्य है, बीजेपी और कांग्रेस है, और भी बहुत सारे नेशनल पार्टी हैं। तो किसी भी पार्टी को चुनाव आयोग नेशनल पार्टी का दर्जा कब देता है? जब किसी भी चुनाव में, जो लोकसभा का चुनाव होता है या कोई भी चुनाव होता है, उस चुनाव में जितना वैध मत, कुल वैलिड वोट जितना भी पड़ा है, उसका जब चार परसेंट उस पार्टी को प्राप्त होता है तो उसमें उसे नेशनल पार्टी का दर्जा दिया जाता है। और ये कितने राज्यों में, कम से कम उसको चार राज्यों में कुल वैध मतों का अब चार परसेंट प्राप्त होना चाहिए, तब उसे नेशनल पार्टी का दर्जा दिया जाता है। संविधान में किस पर महाभियोग की चर्चा नहीं की गई है? सीधी बात है, गवर्नर को हटाने का अधिकार राष्ट्रपति को होता है। गवर्नर राष्ट्रपति के प्रसाद प्रयत्न पर्यंत पद पे बना रहता है। तो संविधान में किसके महाभियोग की चर्चा नहीं किया गया है? तो गवर्नर के महाभियोग की चर्चा नहीं किया गया है। लोकसभा में विपक्षी दल किस पार्टी को बनाया जाता है?
लोकसभा में विपक्षी दल, देखिए इसमें दो जगह कभी-कभी आपको मिलेगा कि टेन परसेंट सीट होना चाहिए, तो अगर 550 या पाँच सौ बावन टोटल सीट है उसका आप टेन परसेंट ही कीजिए, कितना पचास हुआ ना, तो उसके पास कम से कम कितना सदस्य होना चाहिए, पचास सदस्य होना चाहिए, तब लोकसभा में विपक्षी दल किसी पार्टी को नियुक्त किया जाता है। न्यायिक समीक्षा सबसे पहले किस देश में अपनाया गया? तो न्यायिक समीक्षा ये किस देश में अपनाया गया था? संयुक्त राज्य अमेरिका में। और पूछा भी जाता है एग्जाम में, ये दूसरा भी क्वेश्चन बनता है कि हमारे संविधान में न्यायिक समीक्षा किस देश के संविधान से लिया गया है, तो वो भी संयुक्त राज्य अमेरिका के ही संविधान से लिया गया है। भारतीय सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना किस एक्ट के तहत किया गया? सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी के तहत ही भारतीय, भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना किया गया। लोकसभा अध्यक्ष को हटाया जा सकता है। अब ये अब बताइए लोकसभा अध्यक्ष को आप कैसे हटा सकते हैं? तो लोकसभा में जब बहुमत से, बहुमत के द्वारा एक प्रस्ताव पारित किया जाता है तो उससे लोकसभा अध्यक्ष को हटाया जा सकता है। उपराष्ट्रपति को हटाने के लिए प्रस्ताव पास किया जाता है। कहाँ पे पास किया जाएगा? किसी भी सदन में। अब यहाँ पे फिर आप कंफ्यूज होइएगा कि जब उपराष्ट्रपति को हटाना है तो हम उसके लिए प्रस्ताव कहाँ पे पास करेंगे? तो ये ज़रूरी नहीं है कि राज्यसभा, राज्यसभा में ही उपराष्ट्रपति को हटाने के लिए प्रस्ताव पास किया जा सकता है, वो संसद के किसी भी सदन में पास किया जा सकता है। निर्विरोध चुने जाने वाले राष्ट्रपति कौन थे? आप इसका, इनका नाम तो जानते ही हैं, नीलम संजीव रेड्डी। ये निर्विरोध, बिना किसी विरोध के ये चुने गए थे। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पहला संशोधन कब किया गया? तो वो संविधान संशोधन कौन था? बयालीसवां संविधान संशोधन। संसद लोकसभा, राज्यसभा तथा राष्ट्रपति से मिलकर बना हुआ है, इसका उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है? इसका उल्लेख 79 में किया गया है। सर्वपल्ली राधाकृष्णन के बाद दो बार उपराष्ट्रपति, सर्वपल्ली राधाकृष्णन आप जानते हैं हमारे पहले उपराष्ट्रपति थे, उनके बाद फिर से दो बार उपराष्ट्रपति बनने वाले व्यक्ति कौन थे? तो अभी जस्ट इनसे पहले जो अभी हैं एम वेंकैया नायडू, उनसे जस्ट पहले मोहम्मद हामिद अंसारी जो थे वो दो बार उपराष्ट्रपति बने। किनके बाद? सर्वपल्ली राधाकृष्णन के बाद। भारतीय विधायिका को विश्व धनात्मक पहली बार कब अपनाया गया? ये थोड़ा क्वेश्चन कंफ्यूजिंग हो रहा है, आप इस क्वेश्चन को स्किप कर जाइए।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सरकार का संसदीय स्वरूप किस देश से लिया गया था? तो संसद सरकार का जो संसदीय स्वरूप है, मतलब parliamentary form of the government जो है, वो किस देश से लिया गया था? तो वो यूनाइटेड किंगडम से लिया गया था। पहली बॉलीवुड अभिनेत्री कौन थी जिसे राज्यसभा का सदस्य नियुक्त किया गया? तो ये सब हल्का ही क्वेश्चन है, बट आप कंफ्यूज कर जाते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा था। तो पहली बॉलीवुड अभिनेत्री जिसे राज्यसभा का सदस्य नियुक्त किया गया, नरगिस दत्त। भाषाई आधार पर पहला राज्य कौन सा बना? भाषा के आधार पर बनने वाला भारत का पहला राज्य आंध्र प्रदेश था। पहले प्रधानमंत्री जिन्होंने अपने कार्यकाल से पहले इस्तीफा दिया। अब पहले प्रधानमंत्री कौन थे जिन्होंने अपने कार्यकाल से पहले इस्तीफा दे दिया? मोरारजी देसाई। तो ये भी आप याद रखिएगा, पहले प्रधानमंत्री जिन्होंने अपने कार्यकाल से पहले इस्तीफा दिया, मोरारजी देसाई। भारत में पहला आम चुनाव कब हुआ था? तो 1951 में हुआ था। लोकसभा में सीटों का आवंटन किस जनसंख्या के आधार पर है? और जनसंख्या नहीं, ये जनगणना होगा। किस जनगणना के आधार पर है? तो लोकसभा में सीटों का आवंटन 1971 का जो जनगणना हुआ था उसी के आधार पर सीट को फिक्स किया गया है। और कब तक फिक्स किया गया है? 2026 तक फिक्स किया गया है। लोकसभा का सीट किस राज्य में सर्वाधिक है? तो वो तो आप जानते ही हैं, उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा 80 सीट लोकसभा का है। लोकसभा में अनुसूचित जनजातियों के लिए किस राज्य में सबसे अधिक सीटें आरक्षित हैं? अब अनुसूचित जनजाति के लिए बोला जा रहा है तो जहाँ पे सबसे ज़्यादा अनुसूचित जनजाति होगा तो वो तो मध्य प्रदेश में है, तो इसीलिए लोकसभा में अनुसूचित जनजाति के लिए सबसे ज़्यादा सीट क्या है? आरक्षित है। राज्यसभा को लोकसभा से अधिक अधिकार प्राप्त होता है किस चीज़ों पे? जैसे आप जानते हैं लोकसभा को अधिक अधिकार प्राप्त होता है धन विधेयक में, और उसी तरह राज्यसभा को एक चीज़ है जिसमें लोकसभा से ज़्यादा अधिकार प्राप्त होता है, वो कौन सा है? अखिल भारतीय सेवाओं। जैसे आप जानते हैं आईएएस, आईपीएस, आईएफएस, इन तर, इन सब तरह का जो भी सेवा होता है, अखिल भारतीय सेवा, ऑल इंडिया सर्विसेज, उसमें राज्यसभा को लोकसभा से ज़्यादा अधिकार प्राप्त होता है। डाक द्वारा मतदान क्या कहलाता है? डाक द्वारा मतदान, इसके लिए एक वर्ड का यूज किया जाता है, प्रॉक्सी मतदान या प्रॉक्सी वोट कहा जाता है। योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? जैसे आप जानते हैं नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी? 1 जनवरी 2015 ईस्वी को। 2014 में योजना आयोग को ख़त्म कर दिया गया था। बट योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी, डेट के साथ आप याद कीजिए, क्योंकि डेट में कंफ्यूजन डाल देता है। सबको पता है 1950 में हुई थी, बट आपको चार डेट दे इस भी 1950 ही रहने देता है, बट उसमें डेट चेंज कर देता है। तो 15 मार्च 1950 ईस्वी को। पंचायती राज व्यवस्था किन राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में नहीं है?
अब देखिए, पंचायती राज व्यवस्था लगभग लगभग हर एक राज्य में लागू हो गया, लेकिन कुछ राज्य अभी भी ऐसे हैं जिनमें राज्य और केंद्र शासित प्रदेश जिनमें पंचायती राज व्यवस्था मतलब गांव, ब्लॉक, इस तरह से जो जो मैंने थ्री टीयर बताया था उसमें नहीं है। तो ये है नागालैंड, मेघालय, मिजोरम और केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? दिल्ली। इनमें पंचायती राज व्यवस्था अभी भी नहीं है। राज्यों से लोकसभा के कितने सदस्य चुनकर आते हैं? तो राज्य से टोटल कितना है अभी? तो संविधान ने मैक्सिमम कितना सीट लोकसभा के लिए बोला है? पाँच सौ बावन सीट। अभी कितना है लोकसभा में सीट की संख्या? पाँच सौ तैंतालीस सीट, जिसमें से पाँच सौ तीस कहाँ से चुन के आते हैं? राज्य तथा केंद्र शासित प्रदेश से चुन के आते हैं। संसद का सदस्य ना रहते हुए भी किसी संसद को संबोधित करने का अधिकार किसको होता है? भारत के महान्यायवादी, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया को। वो संसद का सदस्य नहीं होता है, लेकिन संसद में बोलने का उसको अधिकार होता है। संविधान के अनुसार लोकसभा की अधिकतम संख्या कितनी है? वो तो बताया मैंने, पाँच सौ बावन। मतलब संविधान में उल्लेख किया गया है मैक्सिमम कितना सीट लोकसभा का हो सकता है? पाँच सौ बावन। स्थानीय स्वशासन किस सूची के अंतर्गत आता है? लोकल सेल्फ गवर्नमेंट जो है वो किस सूची के अंतर्गत आता है? राज्य सूची के अंतर्गत आता है। भारत के किस राज्य में एक समान नागरिक संहिता, ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। आज पूरे देश में यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू होने का बात हो रहा है, लेकिन भारत का अभी एकमात्र राज्य है जहां अभी भी यूनि-, यूनिफॉर्म सिविल कोड, एक समान नागरिक संहिता लागू है। वो राज्य कौन सा है? गोवा है। किस अनुच्छेद में संसद के संयुक्त अधिवेशन का उल्लेख है? तो अनुच्छेद 108 में संसद के संयुक्त अधिवेशन का उल्लेख किया गया है। राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग संसद के किस सदन में शुरुआत किया जाता है? इसके लिए कोई फिक्स नहीं है। राष्ट्रपति पर महाभियोग उपराष्ट्रपति पर भी और राष्ट्रपति पर भी, ये जब भी हटाने की बात किया जाएगा तो वो किसी भी संसद के किसी भी सदन में लगाया जा सकता है। तो बच्चों, मैंने इस तरह से आपको लगभग 300-400 क्वेश्चन के लगभग मैंने क्वेश्चन कवर किए, क्योंकि मैंने जो क्वेश्चन लिखा था उसके अलावे भी बहुत सारे कंफ्यूजिंग क्वेश्चंस को आपको डील करवाए, और मैं आपसे उम्मीद करता हूँ कि आप इसे नोट कर लिए होंगे, क्योंकि यही क्वेश्चन जब आपके एग्जाम में आएंगे तो आप बहुत कंफ्यूज हो जाएंगे, आपको ये गलत टिक हो जाएगा। फिर बाद में अफसोस करते हैं जब आप एग्जाम से आते हैं कि ये क्वेश्चन छूट गया या ये क्वेश्चन गलत हो गया, जल्दबाजी में गलत हो गया। तो ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है, आप वीडियो को दो तीन बार देखिए, आपको ये पूरा का पूरा याद हो जाएगा और आपसे क्वेश्चन गलत नहीं होंगे। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा। आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को दबा लीजिए। मिलते हैं नागरिक शास्त्र के या फिर Indian polity के अगले वीडियो के साथ।